पांच अक्टूबर 2022 बुद्वार रात को T20 क्रिकेट के इतिहास में एक नया पन्ना जुड़ गया दरसल आपको बता दें कि T20 क्रिकेट के इतिहास में केरिबियाई खिलाडी रहकीम कॉर्नवाल ने एक ऐसा कारणामा कर दिया कि जिसकी चर्च अब लगातार हो रही है उन्होंने T20 क्रिकेट के इतिहास की पहली डवल सेंसरी लगाई और ये कारणामा उन्होंने मातर 43 गिंदों में किया 29 साल के रहकीम की बात करें तो उन्होंने T20 किरकेट के इतियास के पहली Double Century लगाने के साथ एक बड़ा रिकोड अपने नाम कर लिया है रहकीम ने यह Double Century Atlanta Open T20 लीग में लगाई इस वक्त वह Atlanta Fire की टीम की ओर से खेल रहे थे इस दोरान उन्होंने 43 गिल्दों का सामना किया और Double Century ठोक दी उन्होंने अपनी पारी के दोरान 17 चौके और 22 चक्के लगाए उन्होंने 22 चक्के लगाने के साथ ही Double Century पूरी की और साथ ही इतिहास रच दिया बात करेंगर रहकीम की तो उन्होंने 3 साल पहले भारत के खिलाफी West Indies की टीम से खेलते हुए W किया था अपने मोटापे के कारण वेलगातार चर्चा में रहे हैं उनका वजन तब 140 किलो था और अब भी वेलगबगा इतने ही वजन के हैं इसके लावा उनकी हाइड भी 6.6 है फिट है और वह बल्लेबाजी शांदा तरीके से करते ही उनके डबल सेंचरी के वदलत उनकी टीम ने 172 रनों से जीत भी हासिल की और अपने मोटापे अपने वजन अपनी हाइट के बाद अब रहकीम अपनी बल्लेबाजी के लिए भी चर्चा में हैं रहकीम की टीम उन्होंने अपने टीम के एखिलाडी स्टीवन टेलर के साथ भी बड़ी साज़ेदारी की जिन्होंने त्रेपनन बनाए इसके अलावा समी असलम ने भी त्रेपनन का योगदान दिया वहीं जब उनकी विपक्षी टीम स्कावायर ड्राइव बलेबाजी के लिए उतरी तो वेश्ट तेस्ट माच्च के लिए उन्होंने भारत के खिलावी डेब्यू किया था फिलाल में वेश्ट इन्डीस के लिए टीट्वंटे लीग और घरेलु की कि खेलते वे नजर आते हैं उनके क्रिकट करियर की बात करें तो फॉन के नाम 1146 नहीं उनका एवरेज 20.46 ऐसक प्रक्टिस नहीं करता हूं मेरे प्राकतिक ग्रूप में है कि मैं लंबे-लंबे शॉर्ट केल सकता हूं वराल उन्होंने इतिहास और रस्दी है और उनका ये कारणामा इस वक्ट चर्चा में है क्या कुछ आपकी राय है कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक शेर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें नमस्कार